Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ पाव भाजी की रेसिपी, जो कि हम pressure cooker में बनाएंगे और सिर्फ और सिर्फ दो विसल पे तैयार हो जाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, सिर्फ दो सीटी पर सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट में ये पाव भाजी तैयार हो जाएगी। और बिना फूड कलर के आप इसका रंग देखिए और टेक्सचर देखिए फ्रेंड, आप इसका कितना परफेक्ट आया है ना। और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालूंगी जिसके बाद इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बंधा गोभी लिया है, फूल गोभी भी ले लिया है थोड़ी सी, शिमला मिर्च ये बहुत ज़रूरी है, और ऐड करेंगे थोड़ी बीन्स, गाजर, हरे मटर को भी ले लेना है और आलू, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्याज इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। और इसे अच्छे से बैठा लेती हूँ और ऐड करते हैं टमाटर। टमाटर का इस्तेमाल ज़्यादा करना है, तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ का टमाटर लिया है और वन फोर्थ कप की जितना पानी ऐड करके इसे एक विसल आने तक पका लेना है। तो देखिए फ्रेंड, प्रेशर खुद रिलीज़ होने दिया है और एक विसल के बाद हमारी सब्जियां बहुत अच्छे से पक गई है। पानी देखिए सब्जियों ने रिलीज़ कर दिया है। तो मैशर की मदद से इसे अच्छी तरह से मैश कर लेना है। आप देखिए हमारे सब्जियों का कलर अभी से ही कितना अच्छा आ चुका है और टेक्सचर देखिए परफेक्ट है। अगर आपके पास कोई भी सब्ज़ी नहीं है फ्रेंड, तो सिर्फ आलू, शिमला मिर्च और टमाटर प्याज से आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहीं पर हम ऐड कर देते हैं मसालों को। तो यहाँ पे मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन फोर टीस्पून हल्दी का पाउडर लिया है और आमचूर का पाउडर एक टीस्पून भर के, बहुत इंपॉर्टेंट है। वन फोर टीस्पून हींग, काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर अच्छे कलर के लिए, और दो टेबलस्पून पाव भाजी मसाला और एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और यहाँ पे मैंने बटर लिया है, दो चम्मच की जितना ले लें और दो चम्मच की जितना तेल, और इसे अच्छी तरह से यहीं पर हमें मिला लेना है। अब अभी से हमारे पाव भाजी का कलर देखिए कितना परफेक्ट आया है बिना किसी कलर के। तो इसमें आप सीक्रेट इंग्रेडिएंट ऐड कर देते हैं दूध। जी हाँ फ्रेंड, तो यहाँ पे मैंने हाफ कप की जितना दूध डाला है, इससे बहुत ही अच्छा क्रीमी बाइंडिंग आएगा हमारे पाव भाजी में। और ऐड कर देती हूँ वन टीस्पून के जितना कसूरी मेथी, ये भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, इसे ऐड करें, बहुत अच्छा अरोमा मिलेगा हमें हमारी पाव भाजी में। तो अब इसे ढक्कन लगाते हैं और इसका नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो देखिए मैंने लो फ्लेम पर एक विसल आने के इंतज़ार किया है और देखिए जब इस तरह की प्रेशर बन जाए तो हमें अपने फ्लेम को ऑफ कर लेना है, विसल नहीं आने देना और खुद ही प्रेशर रिलीज़ होने देना है। तो देखिए फ्रेंड, खुद प्रेशर रिलीज़ हो चुकी है, तो आपको ढक्कन खोल कर दिखाती हूँ। तो देखिए तैयार है हमारा डिलीशियस पाव भाजी। तो ऐड कर देते हैं यहाँ पर ढेर सारे फ्रेश धनिए के पत्ते को, जो कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर और अरोमा देगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग नींबू, तो मैंने यहाँ पे आधी नींबू का रस ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा घटा या बढ़ा सकते हैं फ्रेंड। और इन सारी चीज़ों को मिला लेती हूँ और आपको सामने से दिखाती हूँ। देखिए इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है हमारी पाव भाजी का टेक्सचर। आप सामने से इसका लुक देखिए, कोई नहीं कह सकता है कि हमने ये पाव भाजी pav bhaji pressure cooker में बनाई है सिर्फ और सिर्फ दो विसल में। और इसे मैंने सर्व कर लिया है सिंपल से ब्रेड को रोस्ट करके। और इस रेसिपी को आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।